राइगर जिले के तमनार विकास खंड ओदोगी विकास और खनन के नाम से जिस तरीके से आदिवासियों को लूटा गया उसका एक जीता जाकता नमूना है यहां का ग्राम सरै टोलाग यहां एक ऐसा गाउ है जहां एक हजार की जन संख्या में लगभग सो बिध्वा महिलाए इनके बिध्वा होने के जब कारणों को मैंने जाना तब पता चला कि इनकी जमीन साड़ा एनर्जी नाम के एक ओपन कोल माइंस खदान के कमपणी के नाम से इनके पूरवजों ने जमीन साथ आठ साल पहले दे दिया इसके बाद जिस तरीके से वादा खिलाफी इन कमपण के द्वारा क्या गया उस से यहां के अधीवासियों में एक मानसीक तनाओ आया और कई ऐसे लोग है जो सराब का सेवन करने लगे कई ऐसे लोग थे जो दुर धटनाओं में मरे इस तरीके सी हम पुरा एक जो गाऊं हैठ पूर एक एक विध्वाओं के गाऊं में परिवर् प्रणाइब देटाइब लेले आओ तेंदू, मौहा, बहरा, गुरी हम सब चीज हर्या लोर्या केरके हम जियत खात रहें तब अजी एह हर आगे इस ताहमन ला कोनंग जाई कोनंग गई हमनला काछूनी मीला ते आजी साइट साल पूरने वाला है ताहमन का काम केरके जी भो अभी कमपणी के रहा जाएगा है इसा हम पत्थर भोह थोरी ना सख भो इटागी ठीटी तो पत्थर भोहा है तुम्हर गाह में हमर गाह में सत्तर शीठी बिद्वाहन पूरा बस्ती खाली हो जाते जटकी डव का चिंत हमार चार के दूसा भर तो चल दीज कालोरिया कार्बो साबला तो कमपानी खा दीता ता हम लब पंच पचा जार महिना में पैसा दे ता तो हम जी वो जो प्रभावित गाउं हैं जितने खिसान हैं जिनकी जमीन स्कदान में जाएगी उनको एक साल के अंदर हम याकी गारी भता देंगे उसके बाद कमपणी और गाउं के लोगों के बीच में समय समय पर बात भी होती रही है और यह लोग अपने इस तरह पर सब सिकायद भी करते रहें और कारवाही नहीं हुटी राइगार कलेक्टर स्री मुकेश बंसल सहाब को आप 94 25 27 24 65 फोन नंबर करके उन्हें दबाब डाले और उन्हें बताएं कि 1000 रुपे केवल तिन माह देने से किसी बीद्वा के जीवन के खालीपन को कोई न तो कमपणी भर सकता है न कोई जिला प्रसासन भर सकता है मैं सवितार राइगार 36 गार इंडिया अन हर्ट के लिए